नमस्कार साथियों, कैसे हो आप सभी लोग। आप सभी का नवजुन क्लासेस यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। मैं bhairu singh rajpurohit और आज इस टॉपिक के बारे में हम चर्चा करने वाले हैं। उस टॉपिक का नाम है मराठा साम्राज्य। दक्षिण भारत के अंदर मराठा साम्राज्य ने अपनी <clears throat> एक बहुत बड़ी छाप है छोड़ के गई है। किसके नेतृत्व में अगर हम बात करें कि मराठा का सर्वोपरि शासक की बात करें तो शिवाजी का नाम प्रमुखता से आता है। लेकिन शिवाजी का बैकग्राउंड देखिए और किस प्रकार इनका एक पारिवारिक सिस्टम है, किस प्रकार इनका एक परिवार है, कौन सी गोत्र वगैरह जो भी देखो, ये मराठा इनकी गोत्र मराठा यानी मान सकते हैं कि शिवाजी की गोत्र के हिसाब से मराठा लगाते हैं। मराठा शब्द है वो मरुवाड़ से निकल कर आया और कुछ कहते हैं ये राजस्थान से गए हुए थे। तो इनका क्या कुछ पारिवारिक सिस्टम है, किस प्रकार इनके पिताजी का नाम, इनके काका जी का नाम, किस प्रकार इनका सामंजस्य जो है नहीं चला है अपने समाज के प्रति या फिर अपने साम्राज्य के प्रति, वो चीज़ करें। देखो मराठा साम्राज्य अगर हम हमें जो जानकारी मिलती है वो मिलती है सज्जन सिंह से। सज्जन सिंह मराठा साम्राज्य का संस्थापक मान सकते हैं या फिर मराठा साम्राज्य का जो एक विधिवत रूप से जो प्रधान होता है वो मान सकते हैं, ठीक है। वो पांचवी पीढ़ी, इनकी पांचवी पीढ़ी कौन था? उग्रसेन, ठीक है ना। उग्रसेन, उग्रसेन का मतलब क्या होता है कि जो युद्ध के प्रति उग्र भावना रखता हो, ठीक है। उग्रसेन जी के दो पुत्र हुए, ठीक है ना। देख आराम से समझ लीजिएगा। उग्रसेन के दो पुत्र हुए थे, जिसका एक का नाम मिलता है आपको कर्ण सिंह, ठीक है, और एक का आपको नाम मिलता है शुभकर्ण, ठीक है। अब कर्ण सिंह तो क्या है कि इनका छोटा मोटा वंश चला है, इनके बारे में हमें ज्यादा जिक्र नहीं मिल करना है। लेकिन जो शुभकर्ण वाला है, इनके जो वंशज है वो क्या कहलाए, वो कहलाए भोंसले। ये यहाँ से एक क्या निकल कर आ रही है आपके सामने, गोत्र से निकल कर आ रही है ना, आप समझ लीजिएगा, चाहे कुछ भी हो, गोत्र मानो, भोंसले लिख यानी <clears throat> इनके जो वंशज है उनको भोंसले कहते थे। जैसे आज वर्तमान में जो होती है ना जाति, जाति में उपजाति होती है जिसमें गोत्र कहते हैं ना, वही चीज़ है भोंसले। तो सबसे पहले जो भोंसले के अंदर वंशज में वो कौन जन्म हुआ था जिसका, वो था बालाजी भोंसले, ठीक है। और बालाजी भोंसले को कहा जाता था माले जी भी कहा जाता था, और कुछ कहते हैं बालाजी का ये बेटा था माले जी, लेकिन कुछ कुछ यही कहते हैं कि बालाजी को माले जी कहा जाता था। अब देखिएगा मालाजी के जो कितने बेटे थे, ये दो इनके दो बेटे, एक शाहजी भोंसले थे, एक संभाजी है। ये माले जी के बड़े भाई है, बेटा तो एक ही है शाहजी भोंसले, लेकिन जो माल मालाजी है ये क्या संभाजी की कौन है, बड़े भाई है माले जी के। लेकिन अब देखो बड़ा भाई है तो ये भी साम्राज्य में किस प्रकार अपना अभिन्न अंग है वो जचाएगा, देख लीजिएगा। बात करेंगे शाहजी भोंसले की, ठीक है। शाहजी भोंसले ने ये बेटा को किसका है, मालजी का है, या फिर बात करें बालाजी भोंसले का। इन्होंने दो विवाह किया थे। क्या इन्होंने दो विवाह किया था, किस किसने? एक तो विवाह किया था इन्होंने, ये एक अलग शाखा निकल कर आती है देवगिरी के यादव था जिसका नाम था लाखूजी जोधव राय, ठीक है। इनकी बेटी थी जीजाबाई, शिवाजी की माता का नाम जीजाबाई, जीजाबाई का विवाह हुआ था शाहजी भोसले के साथ में। ये क्या है, शिवाजी के पिताजी है, ठीक है, ये हो गया, ठीक है। और एक शाहजी भोसले का विवाह हुआ था, एक स्त्री का नाम मिलता है तुक्काबाई मोहिते, इनके पारिवारिक सिस्टम का नाम नहीं मिलता है, तुक्का तुक्काबाई मोहिते, इनके दो विवाह हुए थे। तुक्काबाई मोहिते का एक बेटा हुआ था, इसके दो विवाह हो गए किसके, शाहजी भोसले के, तो दो बेटे भी, ठीक है ना। तुक्काबाई से जो पुत्र उत्पन्न हुआ उसका क्या नाम था, राजा राम था, ठीक है। और शिवाजी से जो पुत्र उत्पन्न हुआ क्या नाम है, शिवाजी है। तो देखिए शाहजी भोसले के दो बेटे कौन कौन हो गए, एक तो शिवाजी हो गया जिसकी माँ थी जीजाबाई, और एक हो गया राजा राम जिसकी माता था तुक्काबाई महती, क्योंकि ये दो लुगाइयाँ थी, ठीक है, इसकी दो लुगाइयाँ थी, ठीक है। बात करें तो शिवाजी का जो टाइम पीरियड है वो तो है सोलह सौ सत्ताईस से सोलह सौ अस्सी शासन किया था, ठीक है। अब देखो संभाजी या ना बालाजी भोसले माली जी का एक बड़ा भाई भी था ना संभाजी, जिसको एक बार वंचित किया गया गद्दी से, वो फिर यहाँ से यहाँ आएगा। तो शिवाजी के बाद में इनका कौन हो गया, ये काका हो गया, है ना। तो ये शासक बनता है संभाजी, कब से कब, सोलह सौ अस्सी से नवासी। और इनके बाद जो राजा राम है सोलह सौ नवासी लेकर सत्रह सौ शासक बनता है, कहाँ पर, मराठा साम्राज्य का, ठीक है। ये सत्रह सौ तक रहा। राजा राम की पत्नी, इनका नाम था ताराबाई था, ठीक है। और संभाजी सोलह सौ अस्सी सोलह सौ नब्बे यहाँ तक इनका सीमित हो गया, सोलह सौ अस्सी तक रही शिवाजी। संभाजी है, संभाजी के जो बेटा हुआ था वो था साहू जी, इन्होंने शासन किया था सोलह सौ सात से सोलह सौ उनचास तक, ठीक है ना, सोलह सौ सात से सोलह सौ उनचास तक। बाद में आती है राजा राम की बात करेंगे, पत्नी क्या नाम है, ताराबाई। इनके बेटा था शिवाजी सेकंड, शासन सत्रह सौ से सत्रह सौ सात, और उनके बाद शासक बना था साहू जी सोलह सौ सात से सोलह सौ उनचास उनचास, ठीक है। साहू जी के बाद में क्या होता है कि भारत आजाद समस्या उत्पन्न हो गई थी ना ये सिस्टम, क्योंकि वहां पर उस समय क्रांतिकारी आंदोलन चल रहे थे, तो लगभग सोलह सौ सात सोलह सौ उनचास साहू जी रहे। स्वतंत्र शासक बाद में उत्पन्न हुए उत्तर भारत के अंदर, तो सतारा साहू जी के शासनकाल के अंदर ये अलग हो गया। और दक्षिण की बात करें तो कोल्हापुर, जिसमें शिवाजी सेकंड को राजा बनाया गया, और शिवाजी सेकंड के बाद में राजा राम अंतिम शासक सत्रह सौ उनचास से सत्रह सौ पचास बाद में भारत आजाद होने भारत आजाद होने तक है वो मराठा साम्राज्य छिन भी रहा था, और सत्रह सौ उनचास सत्रह सौ पचास तक बाद में इनका विलय वगैरह कर दिया गया था। ये सिस्टम सत्रह सौ पचास तक का ये राजा राम सेकंड शासक बना था मराठा के बाद में। और मराठा अपनी एक अभिन्न छाप छोड़ के गया था किसके शासनकाल में, शिवाजी की बात करें तो इनका देखो सत्रह सौ तक रहा है, सत्रह सौ पचास के आसपास, मान लो डेढ़ सौ दो सौ साल बाद बाद के अंदर यहाँ अंग्रेजों ने अपना साम्राज्य विस्तारित किया। तो ये ज़्यादा छोटा है, ये लगभग बात करें सत्रह सौ सात यानी अंग्रेजों के मुगल वंश के टाइम ही लगभग ये पूरा समावसा हो चुका था। उनके बाद किसी के अधीन है वो काम करने लगे। तो ये कुछ मराठा साम्राज्य का साम्राज्य संगठन किस प्रकार का था, कौन कौन राजा बने, कौन कौन उनके बेटे थे, कितनी शादियाँ की थी, क्या कुछ बात करें कि मराठा साम्राज्य से संबंधित जो भी क्वेश्चन वगैरह यहाँ से कुछ अगर बनते हैं तो आप एक बार जरूर से इस वीडियो को पूरा जरूर देख लीजिए। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को शेयर वगैरह आप जरूर करें। मिलते हैं और भी शानदार जानदार जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।